मेंका कांदी जी की निकले हैं अब हम प्रकाष जी को अपना कैमरा गारा दे रहे हैं कि हमको जाना है नई दिल्ली रेल्वे सेशन और वहां से हम जा रहे हैं बक्स वहाँ हमारे पास एक रेस्क्यू आया ये बुल आया है हमारे पास मतौर से इसको सर पे सींग के चाड़ों तरह बहुत ज्यादा टाइट से कोई रसी बानके के चला गया था जिसके वज़े से इसको गाव हो गया वह इतना गहरा अलड़ी हो चुका था कि इसमें मागज लग गए थे और इसको पकड़ने के लिए हमें डार्ट गन करना पड़ा क्योंकि बूल बहुत जादा अग्रेसिव है अग्रेसिव तो ही है साथ ही भारी भरकम विशाल शेत्रफल वाला बूल है अब ही मेरे साथ है विवेक जी और विशाल जी यह अडॉप्ट करने आए है हमारी पेप्सी को पेप्सी के बारे में ऐसा क्या स्पेशल रगा किसी हमलेस को हम जेना एक मतलब नवल कोज है इसलिए मैं इसको लेकि जारा हूँ है तो सुरीली को चूले की गर्माहट के पास बहुत अच्छा लग रहा है सुरीली कूकिंग सीख लो तुम भी बहुत साले लोग कहरें कि सुरीली के आने से हमारी बेटी जी और हमारी जो टोफू है उनकी पॉपिलारिटी काम हो यह तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि घर का सबसे छोटा बच्चा होता है उसको थोड़ा सा ज्यादा पैंपरिंग हो जाती है तो वस हो ही हो रहा है बाकी किसी और के लिए हमारा प्यार बिल्कुल कम नहीं होगा है ना ही टोफू के लिए और ना ही टोफू के ठीक पीछे खड़ी हुई बेटी जी के लिए यह डॉग आया है विदूशी जी जो दाड़ बिंडी जी के क्या हाल चाले हाई यह अपना नाम सुनते ही उचलने लगी जो बोन बाहर निकला हुआ था जिसके वाज़े से उसको एंपूटेशन भी करना पड़ सकता था वो भी ठीक हो चुका है तो अब आपूटेशन भी कैंसल है वो पैर फोल्ट भी कर पा रहा है और अभी मैं हूँ कोशल जी के साथ और प्रकाश जी के साथ जो आये 45 मील से और वो अपने साथ लाए चार बिली के बच्चे है छोटे चोटे-चोटे किटिन्स हैं यह हम सब किनारी चले हुए थे ना महां क्या रहे है इसको गाड़ी से बजे इसके महां खात्म हो गई फिर फिर बच्चों को उठा के लिया तो गर्मे रखे थी अगर आपको बाब गनोश याद होगा जो हमारे पास धरम शाला से आया था इसका जो पैर था उसके उपर घाव था पालमगुर री चैक के लिए बेजा था इसका इंसेक्शन था वूंड में जो बहुत जादा पस थी वो ठीक नहीं हो पारी थी काफी एंटिबाइटिक्स चेंग हो थे इसका जो हील फ्राक्टर जो के अपर थाई एरिया में है इसके उसके वज़े से कंपटेबली पैर मीचे नहीं लगा पाएगा क्योंकि वो जॉइंट गलत तरीके से हो चुका है कोशिश यही रहेगी कि पसवा लाइन फैक्शन जल्दी से ठीक हो जाए और हम इसको फिर रिलीज कर सकते हैं मैं गई थी ऊपर चंभी को राखी बानने के लिए और देखो यहां नीचे मुझे क्या दृष्य दिखा शूरीली पत्ते खाने शुरू हो गई है हाई शूरीली गुट गर और मुझे बहुत जल्दी है घास भी खाने शुरू हो जाएगी अभी तिवे बस हलका हलका निबल कर रही है इससे खाए नहीं जा रहे हैं पते वची जिस ट्राइंग हमारे पास चार किटन आई थी लदवारा से अनफॉर्चुनेटली जया और सुष्मा की डेथ हो गए वो काफी ज यसा बादाम के साथ हुआ हम नहीं चाहेंगे कि वैसा हो क्योंकि पिस्ता उसकी जो बहंदी वो अडॉप्ट हो गई थी लेकिन बादाम को कोई लेके नहीं गया था एंड में बादाम को एंग्जाइटी हो रही थी स्ट्रेस हो रहा था अब हम पहुंचे हैं बख्ष्वा जी और नरेश जी मेरे साथ हमारे फार्म मैनेजर है प्रतीक और प्रतीक के पास एक गुड न्यूज है जब लटाने बेबीज दे तो हम उनको फॉसर कर रहे हमारे यहां पर पांचों को हमने नहीं पर रख रखाता तीन बेबीज हमारे अडॉप्ट होगे एक कली गई है इसकी बेहन थी मेर इसकी बहुत प्यारी है इससे थोड़ा अटेश्मेंट जादा है तो अब मिरिंडा फाइनली एडॉप्ट हो गई है प्रतीक जी द्वारा और यह प्रतीक के साथ ही रहेगी हमारे ओफिसे में खूब जम के काम हो रहा है यह है श्रवानी वह है श्रिष्टी यह हमारी इश क्या दिक्कत है मीमी के लिए तो दिन बहुत सुहाना है क्योंकि बारिश है मौसम ठंडा है हमारी जो किचन स्टाफ है उसमें एक और शक्स भी जुड़ गया है या स्लैश जुड़ गई है और वो है सुरीली जी तो यह हर काम में अपने हाथ आजमा रही है तेस्ट कर रही है तो मेरे जो फ्रेंड्स है सह कर्मी है उनका फीडबाग है कि मैं बहुत जोर से बोलने लग गई हूं तो मुझे अपनी थोड़ी डाउन करनी है इसलिए मैं काम कर रही हूं अपनी आवाज को धीमी रखने का सुरीली ना काफी नटगट हो गई है यह पहली जैसी शरीफ बच्ची तो बिल्कुल यह देखो और धीरे-धीर मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी अभी अनिमल एरिया में नहीं गई है पर इसके अंदर जो आदते हैं वो धीरे-धीरे बेटी जी वाली आ रही है ना सिरफ पर सबसे चोटा हमारा काफ है अब सबसे शराती भी गई है मै जब भी डॉक्टर गुल्षन का फोन बजी रहा होता है दॉक्टर गुल्षन सुझा भी दे रहा होता है कि आप ऐसा कीजिए आप यह मेडिसिन देजिये तो अगर आपके पास कोई सवाल है आपके डॉक से रिलेटेड यह आप जिन आनिमल को फीड करते है जिनकी के आइन सब्सक्राइब हमने इसमें भी हल्दी लगानी शुरू कर दी जिसके विए इसमें भी हीलिंग थोड़ी ज्यादा जल्दी होगी है मानव वोट और जिसको आँखों में एक रेर कंडिशन है जिससे स्टाफिलोमा कहते है इसकी आँखों के ऊपर मास की परत आ गई है मानव की कंडिशन तब पहले थी कि इसकी आँखे बाद स्वोलन थी जिसमें बहुत डिस्चार्ज था तो हमने पालमपूर दिखवाया था इसको तो वहां पर एंटिबाटिक्स के था नों कुछ आईटॉप्स पताय थे जिसकी विए इसके इसका सब्स्चार्ज कम हुआ और आं पालमपूर दिखवाया था डागनासिस के लिए इसको एक्सरे गराने के लिए एक्सरे में इंफेक्शन थोड़ा ज्यादा आया था बोन में और पस्ट बहुत ज्यादा थी इसमें तो अभी एंटिबाटिक्स चल रहे है इसके बीडी तो थोड़ा पस्ट तो कम हुई है सब्सक्राइब काफी सुधार है कि हमने इसमें हल्दी लगाना शुरू किया था स्टार्टिक लेप लगा रहे थे जिसके परस्ट भी नहीं पड़ी और इसकी हीलिक बहुत ही जादा जल्दी हुई बहुत अच्छी हुई है तो थोड़ा से गहां बचा है तो कुछ टाइम इसमें रिलीस हो जाएगा मैं हूं हमारे फार्म मैनेजर प्रतीक शर्मा जी के साथ प्रतीक ब्रो यह क्या है निला नीली डंडी जैसी प्रास्टिक विछा देटी है स्प्रिंकलर्स है यह हमते हैं और इसमें से पानी निकलता है वैसे अदुर दृब सिस्टम लगा हुए यहां पर अगर वह कभी काम नहीं करता है और जादा पानी हमें जोरत रहती है तो फिर यहां पर साइड में हब दूगा रखिए तो अधर और रोज मेरी जब शिवानी वीगन पीजा बनाके हमें खिलाती है तो हमारा और एगन तो यहीं से आता है यह जो है यह प्लास्टि आप चाहें तो यह एक बहुत बड़ी आइडिया है प्लांट भी लगाने के लिए और अपना प्लास्टिक रियूज करने के लिए यह हमारी गरिमा जी और उसके साथ है जून के बारे में क्या अच्छा लगता है बहुत प्लेफुल है बहुत जादा आपस भागते रो दि उर्पट बुड़ागाँ पाषण भसमते बहुत बर बस में व जा रहे हैं दिल्ली नो माया जीप खड़ीयां वापस इमाच्छा एंस वीडियो पे काम घेती süd अजसर कि प्राटपक